हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज की हमारी कहानी का टॉपिक है बेमेल शादी। तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए कहानी शुरू करते हैं। मेरी शादी मेरी मामी ने एक बावन साल के आदमी से कर दी। उस आदमी के मेरी उम्र से दो चार साल बड़े दो जवान बेटे थे, लेकिन मुझे अपने शौहर के बड़े बेटे से प्यार हो गया। शौहर के दोनों बेटे मुझसे बहुत नफरत करते थे। एक दिन जब घर में कोई नहीं था, मैं अकेली थी, मुझे अकेला देखकर वो मेरे कमरे में आ गया और जो उसने मेरे साथ किया उसे देखकर तो मेरे पैरों तले जमीन ही निकल गई, होश ही उड़ गए। उस वक्त मेरी उम्र सत्रह साल। मेरा नाम मिनाल है। जब मैं पाँच साल की थी तो मेरे माँ बाप की रोड एक्सीडेंट में डेथ हो गई। माँ बाप की लव मैरिज थी। मेरे पिता ने अपने माँ बाप के खिलाफ जाकर शादी की थी, इसीलिए दादा दादी ने उनसे रिश्ता तोड़ दिया था। नाना भी कुछ साल पहले इस दुनिया से चले गए। माँ बाप की मौत के बाद मुझे मेरी नानी ने अपने पास रख लिया। मेरे मामा मामी और नाना नानी साथ रहते थे। मामी को मैं फूटी आंख नहीं सुहाती थी। मामा नाना के बनाए हुए घर में रहते थे और उन्हीं का कारोबार चलाते थे, इसलिए मामी को मुझे बर्दाश्त करना पड़ रहा था। नहीं तो उनका बस चलता तो वो मुझे कब का घर से बाहर निकाल देती। पैसों का लेन देन सब मामी के ही हाथों में था। नानी को अपने खर्च के लिए भी मामी के आगे हाथ फैलाना पड़ता था। नानी कभी मेरे खर्च के लिए उनसे पैसे मांगती तो पहले नानी को वो दस बातें सुननी पड़ती, तब जाकर कुछ पैसे मिलते थे। बड़ी मुश्किल से मैंने बारहवीं तक सरकारी स्कूल में पढ़ाई की थी। इसके आगे पढ़ पाना मेरे लिए मुश्किल था। मामी की हजार बातें सुनने के बाद भी नानी मुझे रख रही थी। जब उनको एहसास हुआ कि उनकी बूढ़ी हड्डियों में अब ताकत नहीं रही तो उन्होंने मामा के रहमो करम पर छोड़ने के बजाय मेरी शादी के लिए रिश्ते तलाशने शुरू कर दिए। बिना दहेज के और एक अनाथ लड़की से शादी करने को कोई राजी नहीं था। रिश्ते बताने वाली औरत ने बड़ी उम्र के मर्दों के रिश्ते लाने शुरू कर दिए। नानी ने तो ये कहते हुए मना कर दिया कि वो तो अभी सत्रह साल की भी नहीं हुई है, तो इतनी बड़ी उम्र के आदमी के साथ कैसे कर शादी कर सकती है। मामा मामी जल्द से जल्द शादी करके मुझे अपने घर से निकालना चाहते थे। मामा का बेटा अमेरिका में रहता था। वो अपने बेटे के पास अमेरिका जाना चाहते थे। उनका कहना था कि जाने से पहले हम इसकी शादी कर देते हैं। रिश्ते वाली ने बावन साल के एक आदमी का रिश्ता बताया। उसकी बीवी मर चुकी थी और उसके दो जवान बेटे थे। धन दौलत जायदाद की कोई कमी नहीं थी। मामी नानी से बोली, और क्या चाहिए, इससे अच्छा रिश्ता नहीं मिल सकता। मिनाल शादी के बाद ऐश करेगी। नानी की मामी के आगे एक न चली। एक ही मुलाकात के बाद मेरा रिश्ता उस बावन साल के आदमी के साथ कर दिया गया।
उसका नाम रहमान था। वो एक ऊँची पोस्ट पर सरकारी सर्विस में थे। मैंने रहमान को ठीक से देखा भी नहीं था। नानी ने बस ये बताया था कि उनकी उम्र कुछ ज़्यादा है। रहमान ने शादी में किसी भी तरह की कोई डिमांड नहीं की और नानी के पास मुझे देने के लिए कुछ था भी नहीं। एक हफ़्ते के अंदर मुझे शादी करके चार जोड़ी कपड़ों में रहमान के साथ रुखसत कर दिया गया। मैं रहमान की दुल्हन बन गई। शादी की रात जब मैंने रहमान को देखा तो मेरे जैसे सारे अरमान मिट्टी में मिल गए थे। रहमान के सर पर बाल तो जैसे ना के बराबर ही थे। बेडोल जिस्म, पेट बड़ा हुआ, बालों को काला करने के बाद भी झलकती सफेदी। जबकि मैं सत्रह साल की जवान और खूबसूरत लड़की थी। एक ऐसी लड़की जो अपनी किस्मत से हार गई थी और रहमान जैसे अधेड़ उम्र के आदमी की बीवी बन गई थी। रहमान ने मुझे तोहफा देते हुए ऐसे प्यार जताया जैसे मैं उनकी ज़िंदगी में आने वाली पहली औरत हूँ। रहमान ने मुझे पहली ही रात घर में रहने के तौर तरीके बता दिए थे। रहमान ने बताया कि उनके दोनों बेटे उनकी शादी के लिए राज़ी नहीं थे, इसलिए मैं उनसे दूरी बनाकर रहूँ। मैंने उनसे पूछा, जब आपके बच्चे भी राज़ी नहीं थे तो आपको इस उम्र में शादी करने की क्या ज़रूरत थी? वो भी मुझ जैसी इतनी कम उम्र लड़की के साथ। रहमान ने कहा था कि मैं अपनी बीवी के जाने के बहुत बाद बहुत अकेला हो गया था। मैं बीमार रहता हूँ, मुझे देखभाल की बहुत ज़रूरत है। मुझे किसी के साथ की ज़रूरत थी। मेरे दोनों बेटे देश से बाहर जाने वाले हैं अपनी पढ़ाई के लिए। मेरे पास जिन शादीशुदा और विधवा औरतों के रिश्ते आए, उनके साथ बच्चे भी थे, जिन्हें मुझे अपनाना पड़ता, जो मेरे बेटे बर्दाश्त नहीं कर पाते। इसीलिए मैंने तुमसे शादी की। इस घर में तुम्हें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी, लेकिन मैं तुम्हारी जिस्मानी ज़रूरत पूरी नहीं कर पाऊँगा। रहमान तो मुझे पहली नज़र में ही पसंद नहीं आए थे। उनकी बात सुनकर मुझे अपनी किस्मत पर रोना आ रहा था। मुझे घर जाने, नानी या किसी से मिलने, बाहर आने जाने की भी पाबंदी थी। रहमान ने मुझे ये जता दिया था कि मैं जो करूँगी, उनकी मर्ज़ी के हिसाब से ही करूँगी। मैं शादी से पहले हमेशा ये सोचती थी कि शादी के बाद मामा मामी से मेरी जान छूट जाएगी। शादी के बाद सुकून की ज़िंदगी जीऊँगी और अपनी मर्ज़ी की मालिक बन जाऊँगी और वो करूँगी जो बचपन से सिर्फ़ सोचती ही आई थी। लेकिन मेरे सारे सपने मिट्टी में मिल गए थे। शादी के अगली सुबह जब रहमान के दोनों बेटे डाइनिंग टेबल पर नाश्ते के लिए आए तो मुझे बैठा देखकर चौंक गए। जब उनके बाप ने मेरा परिचय कराया कि मैं उनकी नई माँ हूँ दोनों के चेहरों के रंग उड़ गए और वो अपने बाप को नफरत से देखने लगे। रहमान के दोनों बेटे बहुत खूबसूरत थे, लेकिन उनका बड़ा बेटा आदिल तो पहली ही नज़र में मेरे दिल में उतर गया था। मैंने आज तक इतना खूबसूरत नौजवान नहीं देखा था। वो उम्र में मुझसे दो चार साल ही बड़ा था, लेकिन उसका ऊँचा लंबा कद और कसरती बदन देखकर मैं हैरान रह गई थी। रहमान तो मामूली शक्ल सूरत के मालिक थे, ना जाने उनके बेटे किस पर गए थे। आदिल गुस्से में अपने बाप से लड़ रहा था, आप कैसे किसी दूसरी औरत को हमारी माँ की जगह पर बिठा सकते हैं? ये लड़की कभी भी मेरी माँ की जगह नहीं ले सकती। काफ़ी देर तक दोनों बाप बेटों में तकरार होती रही। आदिल बड़ा होने की वजह से बाप से लड़ रहा था, लेकिन फैसल जो कि आदिल से कुछ साल छोटा था, खामोश खड़ा था। कुछ देर बाद रहमान के दोनों बेटे बिना नाश्ता किए ही घर से बाहर निकल गए थे। मैंने दूर तक आदिल को जाते देखा था। ऐसा लग रहा था जैसे वो जाते जाते मेरा दिल भी साथ ले गया हो। रहमान कह रहे थे, आदिल के बारे में सोचकर खुद को परेशान मत करो, वो कुछ दिनों में खुद ठीक हो जाएगा, उसका गुस्सा वक्ती है। रहमान के ऑफ़िस जाने के बाद मैं सारा वक्त आदिल को ही सोचती रही। मुझे उससे पहली नज़र की मोहब्बत हो गई थी। रहमान तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए थे और उसकी एक वजह उनकी उम्र और बेडौल शरीर था। मैं आदिल का इंतज़ार करते हुए बेचैनी से यहाँ वहाँ चक्कर काट रही थी। दोपहर में दोनों भाई कॉलेज से आ गए। फैसल तो अपने कमरे में चला गया, लेकिन आदिल डाइनिंग टेबल पर खाना खाने के लिए बैठ गया। मेड जैसे ही खाना लेकर आई, उसके हाथ से खाने की प्लेट लेकर मैंने उसको मेरे कमरे की सफ़ाई करने के लिए भेज दिया था। जैसे ही मैंने उसके सामने खाने की प्लेट रखी, वो मुझे देखकर चौंक गया और मुझसे बोला, तुम मेरे सामने मत आया करो, तुम मेरे बाप की बीवी हो, मेरी माँ नहीं। मैं तुम्हारी शक्ल भी देखना नहीं चाहता हूँ। उसके मना करने के बाद भी मैं भाग भाग कर उसके काम करती थी, जबकि रहमान ने मुझे मना कर रखा था कि मेरे बेटों से दूर ही रहना। रहमान घर होते तब तक वो मुझे अपने साथ ही रखते थे। जैसे ही रहमान ऑफ़िस जाते, मैं आदिल के इर्द गिर्द मंडराने लगती थी। मैं अपने दिल के हाथों मजबूर थी। मैं मोहब्बत के लिए बहुत तरसी थी। माँ बाप के बचपन में चले जाने के बाद मामा मामी के तानों के बीच मेरा बचपन गुजरा था। मैं सोचती थी कि शादी के बाद मोहब्बत और सुकून भरी ज़िंदगी मिलेगी मुझे, लेकिन रहमान ने मुझसे अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए शादी की थी। वो सुबह ऑफ़िस के लिए निकले तो रात में ही आते। फैसल अपनी पढ़ाई के सिलसिले में कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर गया हुआ था और आदिल यहीं पर था, लेकिन वो मेरे सामने आने से परहेज करता था क्योंकि उसे मुझे देखते ही गुस्सा आ जाता था। घर में नौकर होने के बावजूद आदिल के सारे काम मैं खुद करती। उसके लिए खाना बनाना, कपड़े प्रेस करना और छोटे बड़े सारे काम मैंने नौकरों से ले लिए थे। एक दिन घर में कोई नहीं था रहमान ऑफ़िस के काम के सिलसिले में शहर से बाहर गए हुए थे। घर में जो तीन नौकरानियाँ उनमें से दो छुट्टी पर थी और एक की बेटी बीमार हो गई तो वो छुट्टी लेकर चली गई। मैं अपने कमरे में बैठी टीवी देख रही थी, तभी मेरे कमरे में आदिल आ गया। उसे देखकर पहले तो मुझे हैरत हुई, फिर मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। मैं उसकी वजह से ही तो वहाँ रह रही थी, वरना रहमान में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। इंसान को मोहब्बत भी अपने पसंद के शख्स से ही चाहिए होती है। वो ही हाल मेरा था। मुझे आदिल की मोहब्बत चाहिए थी। आज मुझे लग रहा था कि आज मेरा इंतज़ार खत्म होने वाला था। आदिल बड़े बड़े कदमों से मेरी तरफ़ आया और आते ही उसने मेरे साथ जो किया, उसे देखकर तो मेरे कदमों तले ज़मीन ही खिसक गई। जो इसने उसने किया, वो तो मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। उसने मुझसे नफरत में ऐसा कदम उठाया था जो मैं सोच भी नहीं सकती। उसने अपनी शर्ट के सारे बटन तोड़ दिए और अपने ही हाथों से अपनी गर्दन पर निशान मार लिए और मेरे दोनों हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती अपने गर्दन पर रख लिए और अपने दोनों हाथों से ज़ोर से दबा लिए और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा कि मुझे छोड़ दो, आप मेरे साथ ऐसा मत करो, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो, आप मेरी माँ के जैसी हो, आप मेरी माँ की जगह आई हो। भले ही आपसे मैं बहुत नफरत करता हूँ, इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है कि मैं अपने बाप को धोखा दूँ। मैं आपके कहने से आपके साथ कोई भी ऐसा नाजायज रिश्ता नहीं बना सकता। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैं बहुत हैरत से आदिल को देख रही थी कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। आदिल ऐसे चीख रहा था जैसे मैंने उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। मैं कुछ समझ पाती, उससे पहले मेरी नज़र दरवाजे पर खड़े हुए रहमान पर पड़ी। मुझे रहमान नफरत और खा जाने वाली नज़रों से देख रहे थे। पानी सर के ऊपर से गुजर चुका था। रहमान की फ़्लाइट कैंसिल हो गई थी, ये बात मुझे नहीं पता थी, लेकिन आदिल बखूबी जानता था। इस बात का उसने खूब सोच समझकर फ़ायदा उठाया था और वो अपनी चाल में कामयाब भी हो गया था। वो जानता था कि मेरे दिल में उसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर है, इसलिए वो बेधड़क मेरे कमरे में घुसा चला आया था। रहमान ने मेरे मुँह पर जोरदार एक तमाचा मारा और मैं औंधे मुँह सोफे पर गिर पड़ी थी। रहमान वहीं नहीं रुके, उन्होंने एक के बाद एक कई तमाचे मारे और मेरे बाल पकड़कर लातों से मारना शुरू कर दिया था। आदिल उन्हें रोकने की कोशिश कर रहा था। बोला, जाने दीजिए, छोड़ दीजिए, छोटी माँ से गलती हो गई। मुझे खाना चाहिए था, इसलिए मैं मेड को बोलने आया था। मुझे कोई मेड दिखाई नहीं दी तो मैंने सोचा आपके कमरे में होगी, उसे देखने मैं आपके कमरे में आ गया, लेकिन मैंने यहाँ आकर बहुत बड़ी गलती की है। रहमान पर तो जैसे खून सवार था। इस कमीनी औरत को पता था कि मैं दूसरे शहर जा रहा हूँ। इसने इसी बात का फ़ायदा उठाया। इसको मैंने अनाथ समझकर अपने घर में जगह दी थी, लेकिन इसने अपनी औकात दिखा दी।
मेरी इज़्ज़त तार तार कर दी। इससे पहले मैं कोई सफ़ाई दे पाती, रहमान ने मेरी कोई बात नहीं सुनी और मुझे वहीं खड़े खड़े तीन बोल तलाक के सुना दिए। रहमान ने तो मुझे पहले ही अपनी बीवी का दर्जा नहीं दिया था, ना ही उनके दिल में मेरे लिए कोई हमदर्दी थी। आदिल ने अपने बाप का हाथ पकड़ा और ले गया। रहमान ने जाते हुए कहा, अपना सामान समेटो और मेरे घर से निकल जाओ। मैं तो अपने होशो हवास में ही नहीं थी। मैं वहीं खड़े एक टक आदिल को देख रही थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि बाहर से इतना खूबसूरत दिखने वाला अंदर से इतना ज़्यादा बदसूरत भी हो सकता है। मैं सपने में भी नहीं सोच सकती थी आदिल ने अपनी नफरत में मुझे बेघर और बेसहारा कर दिया था। मैं अपना सामान लिए रात के वक्त अपने मामा के दरवाजे पर खड़ी थी। नानी को सामने देखकर मैं उनके गले लगकर रोए जा रही थी। रोते हुए मैंने नानी को अपनी आप बीती बताई। नानी बहुत बीमार थी और मुझे इस हाल में देखकर उनकी तबीयत और बिगड़ गई। जब मेरी मामी को मेरे बारे में पता चला तो उन्होंने घर में हंगामा कर दिया। नानी को खूब खरी खोटी सुनाई और सब बातों का जिम्मेदार नानी को ही ठहराया और कहा, अगर इस मनहूस को हमारे घर में लेकर ना आती तो हमारी ज़िंदगी में कितना सुकून होता। कितनी मुश्किल से इसको यहाँ से भगाया था और ये अपना मुँह काला करके फिर यहाँ वापस आ गई। मामी ने मोहल्ले, रिश्तेदार, पड़ोस में मेरे चरित्र पर कीचड़ उछालकर मुझे बहुत बदनाम कर दिया था। नानी की हालत बहुत खराब हो गई। उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। मैं इद्दत में होते हुए भी नानी के साथ हॉस्पिटल में ही थी। मामा मामी को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो बस फॉर्मेलिटी के लिए ही हॉस्पिटल आए थे। दो दिनों के बाद नानी इस दुनिया से चल बसी थी। मेरी ज़िंदगी का एक वाहिद सहारा नानी ही तो थी। मेरी तो दुनिया ही लुट गई थी। मुझे सत्रह साल की उम्र में ही ज़िंदगी ने अपने बहुत बदसूरत चेहरे दिखाए थे। नानी के जाने के बाद उस घर में तो मेरी हैसियत एक नौकरानी के बराबर हो गई थी। मामी मुझसे रात दिन घर का काम करवाती थी, तब दो टाइम का खाना देती थी। मेरी इद्दत को पूरे चार महीने हो चुके थे। एक दिन मैं कुछ सामान लेने बाज़ार गई, वहाँ से लौट रही थी तो रास्ते में मुझे आदिल मिल गया। उसने बोला, मैं आपके घर ही आ रहा था, मुझे आपसे बात करनी थी। मैंने उसके सामने अपने दोनों हाथ जोड़ दिए और कहा, मुझ पर मेहरबानी करो, मेरी ज़िंदगी और मुश्किल में मत डालो, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। उसने कहा, उसने जो किया उसके लिए वो बहुत शर्मिंदा है। आदिल को पता चल चुका था कि मेरी नानी मेरी तलाक का सदमा सहन न कर सकी और इस दुनिया से चल बसी।
उनकी मौत का जिम्मेदार आदिल खुद को मान रहा था। उसने बताया, उसने अपने पिता रहमान को सारी सच्चाई बता दी थी और उसके पिता ने उसे माफ़ भी कर दिया था। उसने कहा कि मैं अपनी माँ की जगह किसी और को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो कह रहा था कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मैंने उसे साफ़ इनकार कर दिया था। मुझ पर सत्रह साल की उम्र में तलाक का दाग लग चुका था। मेरी गलती बस इतनी सी थी, मैंने अपनी ख्वाहिशों और दिल पर काबू ना रख सकी और अपने हम उम्र लड़के से मोहब्बत कर बैठी। मामी के बेटे ने अमेरिका में शादी कर ली थी। मामा मामी अपने बेटे के पास जा रहे थे। मामी ने अचानक मुझे एक फरमान सुना दिया कि कल शाम को तुम तैयार रहना, तुम्हारा निकाह है। उनसे मैंने बहुत मिन्नतें की, मुझे अपने पास ही रहने दें, मैं आप दोनों की ज़िंदगी भर खिदमत करूँगी। लेकिन वो नहीं मानी। उन्होंने कहा, अगर तुम निकाह नहीं करोगी तो हम दोनों तुम्हें घर से बाहर निकाल कर अपने बेटे के पास चले जाएँगे। ना चाहते हुए भी मुझे उनकी बात माननी पड़ी। अगले ही दिन बिना ये जाने कि मेरा निकाह किससे हो रहा है, मैंने निकाह नामे पर दस्तखत कर दिए और रुखसत होकर मामी के घर से चली गई। मैं कमरे में बैठी हुई थी, किसी के कदमों की आहट हुई। मैंने नज़रें उठाकर देखा तो ये देखकर मैं हैरान रह गई कि मेरे सामने आदिल खड़ा हुआ था। वो मेरे पास आया और मेरे कदमों तले बैठ गया। उसकी आँखों में आँसू थे। वो बोला, उस दिन के बाद से मेरा ज़मीर मुझे सुकून से जीने नहीं दे रहा था। मुझे अपने किए हुए पर बहुत पछतावा था, इसलिए मैंने तुम्हारे मामा मामी से तुम्हारा रिश्ता मांग लिया। मेरे अब्बा ने भी यही कहा था कि तुमने उस लड़की का बहुत दिल दुखाया है, पूरी दुनिया में बदनाम हो गई है, तुम्हें उससे निकाह करके अपनी गलती सुधार लेना चाहिए। आदिल ने रहमान साहब से अलग हमारे लिए एक घर ले लिया था। बस हम दोनों ही उस घर में रहते थे। आदिल ने बहुत देखभाल और मोहब्बत देकर पुराने सारे गिले शिकवे दूर कर दिए थे। एक दिन सुबह दरवाजे पर घंटी बजी तो देखा सामने मामा मामी खड़े थे। उन्हें देखकर मुझे बहुत आश्चर्य हुआ। रोते हुए उन्होंने बताया, उनके इकलौते बेटे ने अमेरिका में एक होटल में ठहराया, क्योंकि उसकी बीवी ने अपने घर में आने की इजाज़त नहीं दी थी। बेटे ने अपने माँ बाप से कहा कि आप लोग यहाँ मत आया करो, मुझे जब भी मिलना होगा मैं खुद आ जाऊँगा। एक दो दिन के अंदर ही उसने उनको इंडिया रवाना कर दिया। मामी रोकर मुझसे माफ़ी मांग रही थी। मामी कह रही थी कि मैंने पूरी ज़िंदगी तुझे अनाथ बोला, आज मैं खुद अनाथ हो गई। मामी को अपने बेटे पर बहुत घमंड था। वक्त ने उनका घमंड चूर चूर कर दिया था। मैं खुदा का शुक्रिया अदा कर रही थी कि उसने मुझे इतनी परेशानियों के बाद खुशियाँ नसीब की हैं। मैंने दिल से आदिल को और मामा मामी को माफ़ कर दिया था। दोस्तों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि जीवन साथी का चुनाव करते समय अन्य क्वालिटीज़ के साथ साथ एज भी बहुत मैटर करती है।
आशा करती हूँ आप लोगों को आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ।